पैस्री कृष्णा आज हम जानेंगे कि गुंगा पंचमी अथवा भाई भिन्ना अथवा नाग पंचमी का त्योहार किस तरह से किस विधी से मनाया जाता हैं तो चलिए जानते हैं क्या विधी हैं इन त्योहारों को मनाने की यह भादरपद कृष्णा पंचमी को मनाया जाने वाला त्योहार हैं इस दिन नाग देवता की पूजा की विधान है नाग देवता की पूजा की जाती हैं इस दिन सबसे पहले कटोरे में दूद लेकर नागों को दूद पिलाना चाहिए फिर दीवाल में किसी एक जगह पर गैरू से उस जगह को पोत लेवें और थोड़े से दूद में कोईला पिसकर चौकोर घर जैसा बना कर उसमें पांच सर्प बनावें इसके बाद उन नागों को जल, कच्चा दूद, रोली, चावल, बाजरा, आटा, घी और चेनी मिला कर चड़ावें और यथा सकती इस रत के करने से इस्त्री सो भाग्यवति होती हैं, पती की विपत्तियों में रक्षा होती हैं और सभी मनो कामनाई पूरी होती हैं बहुत लोगों के यहां पूजन करके बहीने भाईयों को टिका भी लगाती हैं, वो मिठाई आदी भी देती हैं, तथा श्वैम चना और चावल का बना हुआ बासी भोजन उस दिन करती हैं, बदले में भाई यथा सक्ती द्रव्य अथवा धन बहीनों को देते हैं, तो इस त जोहार को मनाते हैं,